तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि आप अपने वीडियो के बैकग्राउंड को कुछ इस तरीके से कैसे चेंज कर सकते हैं, यानी कि दोस्तों अपने वीडियो के बैकग्राउंड में किसी भी इमेज को या फिर किसी भी वीडियो को कैसे लगा सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल फोन से। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है, इसीलिए आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी बकवास के आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए, मेरा नाम है घनश्याम और स्वागत करता हूँ आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल Technical ghannu में। तो चलिए दोस्तों अब चलता हूँ मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर एंड वहीं पर मैं आप लोग को बताता हूँ कि कैसे आप लोग बहुत ही आसानी से अपने वीडियो के बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं।
तो दोस्तों फाइनली मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ गया हूं। तो सबसे पहले आप लोग को एक एप्लीकेशन का जरूरत पड़ जाएगा जिसका नाम है kinemaster. तो वो आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा या फिर नहीं तो लिंक वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, वहां से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के बाद दोस्तों सिंपली ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर जो प्लस वाला आइकन दिखाई दे देगा उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों सिक्सटीन बाई नाइन वाले रेशियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और दोस्तों यहाँ से मीडिया पर क्लिक करके आप अपने वीडियोज़ के बैकग्राउंड में जिस भी इमेज को या फिर जिस भी वीडियोज़ को लगाना चाहते हैं उस इमेज को या फिर उस वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन में से किसी भी इमेज को या फिर किसी भी वीडियो को लगाना चाहते हैं अपने बैकग्राउंड में, अपने वीडियो के बैकग्राउंड में, तो उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। या फिर दोस्तों आपके फ़ोन में बैकग्राउंड्स नहीं है तो आप लोग को यहाँ पर बैकग्राउंड्स पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर भी आप लोग को बहुत सारा बैकग्राउंड्स मिल जाएगा, बिल्कुल नो कॉपीराइट वाला। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इस वाले बैकग्राउंड को तत्काल सेलेक्ट कर लेता हूँ। और दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं कि आपके वीडियोज़ के बैकग्राउंड में यानी कि बैकग्राउंड्स चेंज होता रहे, थोड़ा थोड़ा देर में चेंज होता रहे, तो आप लोग को यहाँ पर और भी बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इस वाले बैकग्राउंड को भी सेलेक्ट कर देता हूँ और दोस्तों इसको भी सेलेक्ट कर देता हूँ, इसको भी सेलेक्ट कर देता हूँ और इसको भी सेलेक्ट कर देता हूँ। और दोस्तों अगर आप लोग साथ चाहते हैं कि इसके साथ ही आपके फ़ोन में जो भी बैकग्राउंड है उसको भी आप लगाना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ से आप लोग को बैक चले जाना है। और बैक जाने के बाद दोस्तों जिस भी फोल्डर में आपका जो भी बैकग्राउंड्स है जिसको आप लगाना चाहते हैं उसको भी यहाँ पर इसके साथ ही सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप लोग को ऊपर से सही कर देना है और सही करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए सारा का सारा बैकग्राउंड्स यहाँ पर आ गया है। उसके बाद आप लोग को यहाँ से शुरुआत में आ जाना है और दोस्तों यहाँ से लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है और आप जिस वीडियो के बैकग्राउंड को चेंज करना चाहते हैं उस वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इस वीडियो के बैकग्राउंड को चेंज करना चाहता हूँ तो इसको यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर आप लोग को एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि आप जिस वीडियो के बैकग्राउंड को चेंज करना चाहते हो उस वीडियो को शूट करते समय बैकग्राउंड में किसी भी एक कलर के ही कपड़े को रखना है। अगर आप ग्रीन कलर के कपड़े को रख करके वीडियो को शूट करते हो तो ग्रीन को ही रखना है और अगर आप ब्लू कलर के कपड़े को रख करके वीडियो को शूट करते हो तो ब्लू कलर के ही कपड़े को रखना है। और दोस्तों एक बात का हमेशा आप लोग को और भी ध्यान रखना है कि बैकग्राउंड में आप जिस भी कलर के कपड़े को रखते हो उस कलर के कपड़े को पहन करके आप लोग को वीडियो को शूट नहीं करना है। उसके बाद दोस्तों इसको खींच करके जितना बड़ा बैकग्राउंड होगा उस हिसाब से यहाँ पर सेट कर लेना है और उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं एक बार थोड़ा सा प्ले करके देखता हूँ।
तो
तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए मैं यहाँ से यहाँ से बोलना चालू किया हूँ वीडियो में, तो इससे पहले वाले पार्ट को आप लोगों को डिलीट कर देना है। तो उसके लिए सिंपल इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से कैंची पर क्लिक करना है और दोस्तों फर्स्ट वाले ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है, trim to left of play head को यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस वीडियो के इधर वाला पार्ट डिलीट हो जाएगा। उसके बाद आप लोग को ऊपर से सही कर देना है और सही करने के बाद दोस्तों इसको खींच करके यहाँ से शुरुआत में ला लेना है, दबा करके खींच करके यहाँ शुरुआत में ला लेना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप लोग को फिर से एक बार इस वीडियो पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों इस वीडियो के बैकग्राउंड को डिलीट करने के लिए सिंपल यहाँ से आप लोग को क्रोमा की के ऑप्शन पर चले जाना है और दोस्तों इसको इनेबल कर देना है। और इनेबल करने के बाद दोस्तों यहाँ से की कलर पर चले जाना है और दोस्तों जिस भी कलर के बैकग्राउंड पर आप अपने वीडियो को शूट किए थे उस कलर के बैकग्राउंड को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों अगर आप ब्लू पर किए थे तो ब्लू को सेलेक्ट करना है और अगर आप रेड पर किए हो तो रेड को सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं ग्रीन पर किया हूँ तो ग्रीन को सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से सही कर देना है और सही करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये 50 है तो इसको 50 ही रहने देना है, यहाँ पर 50 ही रहने देना है और दोस्तों इसको भी यहाँ पर 50 कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए पूरे अच्छे तरीके से इस वीडियो का बैकग्राउंड डिलीट हो गया और जिस बैकग्राउंड को हम लगाना चाहते थे वो बैकग्राउंड लग चुका है। उसके बाद दोस्तों ऊपर से आप लोग को सही कर देना है और सही करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा सा एक बार प्ले करके देखता हूँ कि कैसा लग रहा है वीडियो देखने में।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि आप अपने वीडियो के बैकग्राउंड को कुछ इस तरीके से।
तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए मतलब अचानक background change हो जा रहा है और ये देखने में अच्छा नहीं लग रहा है। तो इसके लिए सिंपली आप लोग को इस बीच में इफेक्ट लगाना होगा कोई सा, तो सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा इफेक्ट आप लोग को मिल जाएगा, सारा में इफेक्ट ही है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं तत्काल इस वाले पर चला जाता हूँ और दोस्तों यहाँ पर मैं इस वाले इफेक्ट को कवर को लगा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए कुछ इस तरीके से background change होगा। और दोस्तों अगर आप इस वाले बैकग्राउंड को थोड़ा और देर तक रखना चाहते हो तो इसको यहाँ से इस पर दबा करके खींच करके इसको बड़ा भी कर सकते हो। और दोस्तों इसको भी अगर और थोड़ा देर तक चाहते हो तो इसको भी खींच करके बड़ा छोटा आप कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को इस वाले पर भी चला जाना है और दोस्तों इसमें भी आप लोग को कोई सा इफेक्ट लगा देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इस वाले को लगा देता हूँ, यहाँ पर इस वाले इफेक्ट को लगा देता हूँ। उसके बाद दोस्तों इसको भी खींच करके और थोड़ा सा बड़ा कर देना है। और दोस्तों इसी तरह से आप लोग को यहाँ पर भी क्लिक कर देना है, यहाँ पर भी, और इसमें भी कोई सा इफेक्ट यहाँ पर लगा देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इस वाले इफेक्ट को लगा देता हूँ, इस वाले को। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से सही कर देना है। इसी तरह से दोस्तों आप जितना भी बैकग्राउंड को लगाओगे इसी तरह से आपको सारे मतलब सारे बैकग्राउंड्स का जो जोड़मा वाला भाग होता है वहाँ पर कोई सा इफेक्ट लगा देना है। तो दोस्तों यहाँ पर भी मैं ये वाला इफेक्ट लगा देता हूँ, ये वाला, यहाँ पर मैं ये वाला इफेक्ट लगा देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से सही कर देना है और सही करने के बाद दोस्तों इसको भी यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा कर देना है, इसको भी यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर अब मैं एक बार थोड़ा सा प्ले करके आप लोग को दिखाता हूँ वीडियो को।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि आप अपने वीडियो के बैकग्राउंड को कुछ इस तरीके से कैसे चेंज कर सकते हैं, यानी कि दोस्तों अपने वीडियो किसी भी इमेज को या फिर किसी भी वीडियो को।
तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है, इसीलिए
तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर बैकग्राउंड सब लग रहा है देखने में। उसके बाद दोस्तों अगर आप बैकग्राउंड में कोई सा भी वीडियो को लगाना चाहते हो तो सिंपली यहाँ से आप लोग को लास्ट में आ जाना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप लोग को मीडिया पर चले जाना है और मीडिया पर जाने के बाद दोस्तों आप जिस वीडियो को लगाना चाहते हो उस वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए मैं इस वाले वीडियो को लगाना चाहता हूँ तो इसको यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। और दोस्तों ये वीडियो बहुत ही लंबा है तो इसको यहाँ पर मैं थोड़ा सा कट कर देता हूँ शुरू से। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इससे पहले वाले पार्ट को डिलीट कर देता हूँ इस वीडियो को, तो इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आप लोग को कैंची पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों अगर आप लोग इस वीडियो के पहले वाले भाग को डिलीट करना चाहते हो तो आप लोग को यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों अगर आप इस वीडियो के यहाँ से बाद वाले भाग को डिलीट करना चाहते हो तो सिंपली आप लोग को यहाँ से सेकेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों अगर आप लोग बीच से कट लगाना चाहते हैं तो आप लोग को यहाँ से थर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इससे पहले वाले भाग को डिलीट करना चाहता हूँ तो सिंपली इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप लोग को सही कर देना है और सही करने के बाद दोस्तों एक बार मैं यहाँ पर थोड़ा सा प्ले करके आप लोग को दिखा देता हूँ अब कैसा लग रहा है।
स्वागत करता हूं आप सभी को हमारे YouTube channel technical ghannu.
तो दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो के बैकग्राउंड म्यूजिक भी बज रहा है, तो सिंपल इसके लिए आप लोग को यहाँ पर वॉल्यूम पर क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ से इसके बैकग्राउंड म्यूजिक को ऑफ कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से सही कर देना है और सही करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं एक बार थोड़ा सा प्ले करके देखता हूँ।
तो आप सभी को हमारे YouTube channel technical ghannu में। तो चलिए दोस्तों अब चलता हूं मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन।
तो दोस्तों आप देख लीजिए कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये वीडियो देखने में। और दोस्तों अगर आप लोग इस वीडियो के बीच में कहीं पर भी और भी कोई भी इमेज को, बैकग्राउंड्स को या फिर वीडियो को ऐड करना चाहते हो तो सिंपली आप लोग को वहां पर चला जाना है। और दोस्तों उसके बाद यहाँ से मीडिया पर क्लिक करके गैलरी में जा करके आप जिस भी इमेज को लगाना चाहते हो तो आप बीच में भी लगा सकते हो। उसके बाद दोस्तों बहुत ही आसानी से आपके वीडियोज़ का background change हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इस वीडियो को अपने फ़ोन में एक्सपर्ट करने के लिए, सेव करने के लिए आप लोग को यहाँ से शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और दोस्तों यहाँ से क्वालिटी को सेलेक्ट कर लेना है। आपको जो क्वालिटी पसंद है तो दोस्तों यहाँ पर मैं दस सौ अस्सी पी को सेलेक्ट कर देता हूँ और उसके, उसके बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ से एक्सपर्ट कर देना है। उसके बाद आपका ये वाला वीडियो आपके फ़ोन के गैलरी में सेव हो जाएगा।
तो दोस्तों I hope कि आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट तो कर ही लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं इसी तरह के new new knowledgeable video, interesting video and YouTube से Related वीडियो लेकर के आता ही रहता हूँ। और दोस्तों अगर आपको भी Youtube से Related किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम है, डाउट है, तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कीजिएगा, मैं आपके मैसेज को पढ़ करके आपको जरूर से जरूर Reply दे दूंगा। दोस्तों Instagram का यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो जाइए और फॉलो करके मैसेज कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।